Hello everyone, welcome to Magnet Brains. मैं अभिषेक कुमार। Magnet Brains अकेला एक ऐसा प्लेटफॉर्म जो आपको दे रहा है complete NCERT book, NCERT example, best publishers की बुक, वो भी कंप्लीट थ्योरी और कंप्लीट सॉल्यूशंस के साथ। इसी के साथ में अकेला एक ऐसा चैनल जो आपको तैयारी करवाता है एनटीएसई एग्जाम और ओलंपियाड एग्जाम की भी, और ये सब कुछ है हंड्रेड परसेंट फ्री। सारा बेस्ट मटेरियल सारी बेस्ट फैकल्टीज के थ्रू ही आपको यहाँ पे डिलीवर किया जाता है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं हम अपने वीडियो को। इस वीडियो में हम लोग कवर कर रहे हैं क्लास सिक्स स्टूडेंट्स आपके लिए एक बहुत प्यारा सा टॉपिक, और वो टॉपिक का नाम है symmetry. ठीक है, तो आप मेरे पीछे जो हेडिंग देख रहे हैं वो है symmetry. आपकी एनसीईआरटी बुक में ये है चैप्टर नंबर थर्टीन। ठीक है, तो जो स्टूडेंट्स एनसीईआरटी बुक रेफर करते हैं या एनसीईआरटी बुक अगर आपके पास नहीं भी है तो आपको नंबर पता होना चाहिए। चैप्टर नंबर थर्टीन है एनसीईआरटी बुक में, या जिस भी बुक में जो भी नंबर है, चैप्टर का नाम फाइनली है symmetry. symmetry एक बहुत प्यारा चैप्टर, मैं ऐसा कहूंगा कि सिक्स्थ में भी आप पढ़ेंगे, अभी आप पढ़ ही रहे हैं जो मैं अभी आपको पढ़ाने वाला हूं, इसको आप सेवेंथ में भी पढ़ेंगे, इसको आप एट्थ में भी पढ़ेंगे। ठीक है, तो ये इतना प्यारा चैप्टर जो आपको आने वाले तीन साल तक आपको पढ़ना है, आपको समझना है और बहुत अच्छे से इसको अपने दिमाग में उतार लेना है। ठीक है, तो बेसिक्स नॉलेज आप ले रहे हैं सिक्स्थ क्लास में। अभी यहाँ पे इस वीडियो में हम क्या कवर करेंगे इस चैप्टर में से, तो इस चैप्टर में से हम कवर कर रहे हैं पार्ट वन। अब पार्ट वन में मैं क्या करवा रहा हूं, तो मैं एक छोटा सा इंट्रोडक्शन दे रहा हूं। एक वर्ड है इसके अंदर जिसको हम कहते हैं वर्ड symmetry, जो आप देख रहे हैं हेडिंग, और symmetry के बाद उसमें एक वर्ड आएगा अंदर, line symmetry किसको बोलते हैं। तो अभी आपको line symmetry मैं समझा रहा हूं। तो यहाँ पे एक छोटा सा इंट्रोडक्शन पार्ट है वर्ड line symmetry के साथ में। तो ये एक छोटी सी वीडियो है, ठीक है, इसको पूरा वॉच करिएगा और इसके बेस पे आप एनसीईआरटी की एक्सरसाइज थर्टीन पॉइंट वन आराम से सॉल्व कर पाएंगे। तो इसके बाद आप उस वीडियो को देखना ना भूलें। किस वीडियो को? एक्सरसाइज थर्टीन पॉइंट वन के क्वेश्चन। ठीक है, तो एक्सरसाइज थर्टीन पॉइंट वन मैं बता रहा हूं एनसीईआरटी बुक के अंदर से। क्लियर है? इसका एग्जाम्पलर भी ऑलरेडी कंप्लीट है। एनसीईआरटी एग्जाम्पलर में नंबर ऑफ क्वेश्चंस मैं ऑलरेडी अपलोड कर चुका हूं। क्लियर? चलिए तो स्टार्ट करते हैं हम अपने इस वीडियो को। इस वीडियो में सबसे पहली चीज एक छोटा सा इंट्रोडक्शन लेते हैं हम कि वर्ड symmetry का मतलब क्या होता है। मैं ऐसी उम्मीद करता हूं कि आप लोग कहीं ना कहीं किसी मॉन्यूमेंट में घूमने गए होंगे, किसी पार्क को देखने गए होंगे, घर से कहीं तो घूमने गए होंगे, ये पक्का है। और मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना कि आप लोग कौन सी ऐसी जगहों पे विजिट करके आए हैं, ऐसे कौन से हिली प्लेसेस पे गए हैं जहां पे आप लोग गए हैं और वहां पे आपको चीज़ें देखने के बाद जो सुंदरता नज़र आई, ठीक है, उन जगहों के नाम मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना, मैं इस चीज़ का वेट करूंगा। ठीक है, अब जब आप उन जगहों पे विजिट कर रहे होगे, जब आपने दूर खड़े होकर उन चीज़ों को देखा होगा, तो आप लोगों को वो चीज़ें बहुत सुंदर दिखती हैं, बहुत प्यारी दिखती हैं। एक छोटा सा एग्जाम्पल, यहाँ पे आप फोटो भी देख रहे हैं, मैंने ताजमहल बनाया।
अगर आपने कभी आगरा विजिट नहीं किया है तो मैं ऐसा एक बार कहूँगा कि इस प्लेस में आप जरूर जाइए। आगरा आप जाइए, वहाँ पे ताजमहल को जरूर खड़े होके देखिए। और वो भी खड़े होके देखने की जो जगह है वहाँ पे एक जगह फिक्स है जो कि जस्ट ताजमहल के सामने, इस गेट के जस्ट सामने है, और वो जगह है एक बेंच लगी हुई है। तो ये जो गेट आपको दिख रहा है ना, इस गेट के सामने खड़े होके, उस बेंच पे खड़े होके जब आप ताजमहल को निहारेंगे तो आपको ताजमहल बहुत प्यारा दिखेगा। अब वो जब बहुत प्यारा दिखेगा तो उसके पीछे एक रीज़न है कि वो ताजमहल इतना प्यारा, इतना सुंदर क्यों दिखता है। अब ज़्यादातर लोग उस बेंच पे खड़े होकर उस ताजमहल की ऐसी चोटी को पकड़ के फ़ोटो खिंचवाते हैं, और हो सकता है आप में से मैक्सिमम लोग जो मेरी इस वीडियो को देख रहे हैं, आपने भी इस ताजमहल की इस चोटी को जरूर पकड़ा होगा, ठीक है। तो हम उस बेंच पे खड़े हो जाते हैं और ताजमहल दूर है पीछे कहीं, उसकी चोटी हमारे हाथ में आती है, ठीक है। चोटी इन द सेंस उसका जो ऊपर मीनार लगा हुआ है, तो उसके ऊपर एक, एक ऐसा टावर टाइप है, उस टावर को हम लोग ऐसे टच करते हुए फोटो खिंचवाते हैं। उसी बेंच की मैं बात कर रहा हूँ। और उस बेंच पे जब आप खड़े होकर निहारते हैं तो आपको कुछ चीज़ें दिखेंगी बहुत प्यारी सी, मतलब उस ताजमहल की जो सुंदरता आती है निकल के, एक तो उसका कलर ठीक है, उसकी वाइटनेस, क्योंकि वो कंप्लीट तरीके से मार्बल से बना हुआ है, ये तो एक रीज़न है, क्योंकि जो स्टोन यूज़ किया है, जो कलाकारी यूज़ की है, वो तो उसकी सुंदरता का एक रीज़न है। बट उसके पीछे एक बेसिक प्रिंसिपल है जो कि मैथमेटिक्स का पार्ट है, और जिस चैप्टर को आप पढ़ रहे हैं वो उसका प्रिंसिपल है, और वो चैप्टर का नाम है symmetry. उस ताजमहल को जब आप उस बेंच पे खड़े होकर देखेंगे तो वहां पे आप नोटिस करेंगे कि आपको यहाँ पे जो पिलर है, ठीक है, और ये जो पिलर है, ये सामने से एकदम सिमिलर दिखेंगे, ये दोनों पिलर एकदम सिमिलर दिखेंगे। ऐसे यहाँ जो पीछे वाला मीनार है और ये जो पीछे वाला मीनार है, ये एकदम सिमिलर दिखेंगे। ये जो ऊपर वाला कुतुब टॉम बना हुआ है, जो ये ऊपर बना हुआ है, ये दोनों के बीच का जो डिस्टेंस है वो भी एकदम सेम दिखेगा। मतलब ताजमहल पे जब आप खड़े होके देखेंगे तो आप देखेंगे ताजमहल का जो एक पार्ट है ये एकदम सेम है इसके दूसरे पार्ट जैसा, इसमें छोटा सा भी आपको अंतर नजर नहीं आएगा। तो आप यहाँ पे एक लाइन ड्रॉ कर सकते हैं, ये जो मैंने रेड कलर की डॉटेड लाइन यहाँ पे ड्रॉ की है, दो मिनट होल्ड करिएगा। चलिए यहाँ पे देखिएगा, मैंने ये जो रेड कलर की एक डॉटेड लाइन यहाँ पर मार्क की है, ये लाइन बेसिकली क्या बता रही है, तो ये मार्क आपको बता रहे हैं कि इस मार्क से आप इस ताजमहल के दो टुकड़े कर सकते हैं, दो पार्ट कर सकते हैं, और वो जो दो पार्ट को हम देखते हैं इसमें आप थोड़ा सा भी डिफरेंस नहीं निकाल सकते, ठीक है, नहीं निकाल सकते, कोई डिफरेंस नहीं दिखता है जब उस बेंच पे खड़े होके उस ताजमहल को देखा जाता है। इससे यह समझ आता है कि किसी ने हो सकता है आधा पार्ट बनाया, और इसकी कॉपी करके यहाँ पे रख दिया। मेरी बात समझना, मैं बहुत बेसिक शब्दों का यूज कर रहा हूँ। मैंने क्या बोला कि उस ताजमहल को देखने के बाद ऐसा लगता है कि किसी ने सिर्फ आधा फोटो डिजाइन किया होगा और उस आधा फोटो को जब इधर फोल्ड करके वापस उठाया होगा तो इधर का जो इंप्रेशन है वो इधर प्रिंट हो गया और वो ताजमहल की खूबसूरती वहीं से बन के आती है, वहीं से निकल के आती है। तो यहाँ पे आपको फिजिक्स के लॉज, यहाँ पे आपको मैथ्स के लॉज, यहाँ पे आपको साइंस, यहाँ पे आपको हिस्ट्री, यहाँ पे मतलब ये एक ऐसी जगह है जहाँ पे आपको सारे सब्जेक्ट्स की नॉलेज मिलेगी। मेरे हिसाब से बहुत प्यारी जगह जहाँ पे एक स्टूडेंट को जो विजिट करना चाहिए अपनी लाइफ के अंदर, और जब वो स्कूल लाइफ के अंदर है, उससे वहाँ पे आपको हर एक सब्जेक्ट की नॉलेज देखने को मिलेगी। यस, तो यहाँ पे अभी हम क्योंकि बात कर रहे हैं मैथ्स की और हम टिके रहते हैं मैथ्स पे, तो यहाँ पे वर्ड आपको symmetry देखने को मिलता है। इससे आपको क्या समझ आया कि symmetry का मतलब क्या है। Symmetry is quite a common term. ये एक कॉमन टर्म है जो कि आपको एक नॉलेजेबल पर्सन के पास हमेशा सुनने को मिलेगी। नॉलेजेबल पर्सन मतलब जिसको इसकी नॉलेज है, वर्ड symmetry जिसको नोन है, वो हमेशा आपको जब किसी चीज़ के बारे में रेफरेंस दे रहा होगा वो वर्ड symmetry का यूज़ हमेशा करेगा। तो एक कॉमन यूज टर्म है, ठीक है, in the day to day life, हमारी डेली ज़िंदगी के अंदर, ठीक है। जैसे अगर नहीं भी यूज़ होता, आप ही के घर में अगर मैं बोलूं तो कई बार आपने अपने मम्मी पापा के मुंह से सुना होगा कार्बन कॉपी, ठीक है, या आपने दो ट्विंस देखे होंगे, आप देखेंगे दो ट्विंस, इस तरह के दो ट्विंस, मतलब आपने आपकी क्लास में हो सकता है, मुझे कमेंट बॉक्स में जो बताना कि आप लोगों के स्कूल में आपने कभी ट्विंस देखे, ट्विंस इन द मतलब दो सिमिलर भाई, दो सिमिलर बहनें, ठीक है, या भाई और बहन जिनकी शक्ल एकदम सेम मिलती है, तो इनको हम कहते हैं ट्विंस, एकदम कार्बन कॉपी। तो हम अपनी डेली लाइफ में एक वर्ड यूज करते हैं कार्बन कॉपी, एकदम एक जैसा दिखने में, कोई अंतर नहीं इन दोनों के अंदर, ठीक है। तो यही चीज यहाँ पे वर्ड symmetry है जो हम अपनी डेली लाइफ में एक कॉमन वर्ड का यूज करते हैं। When we see certain figures with evenly balanced proportion, evenly balanced proportion बहुत इंपॉर्टेंट वर्ड है और इसको आप अपनी कॉपी में नोट कर लो। ये छोटी सी डेफिनेशन है और एग्जाम्स या स्कूल टेस्ट में तुम्हें वन मार्क्स में देखने को मिलती है, ठीक है। तो मैं यहाँ पे कहूँगा कि वन टू टू मार्क्स का ये डेफिनेशन मैथमेटिक्स के अंदर थ्योरी पार्ट में, या मैं ऐसा कहूँगा ट्रू एंड फॉल्स में, या मैं ऐसा कहूँगा एमसीक्यू में, या मैं ऐसा कहूँगा फिलिंग इन द ब्लैंक्स में, ये एक ऐसा ऐसी ये तीन लाइनें हैं ना कि आपको कहीं पे भी आपके स्कूल टेस्ट स्कूल एग्जाम में देखने को मिल सकती हैं। तो word symmetry is a quite common term used in day to day life. When we see certain figure, जब हम किसी पिक्चर्स को देखते हैं, किसी फिगर्स को देखते हैं, आपने कभी बटरफ्लाई देखी होगी, ठीक है, तो बटरफ्लाई देखी, मुझे कमेंट बॉक्स में बताओ, यस, ठीक है। तो बटरफ्लाई में आपने क्या नोटिस किया?
उसका जो एक विंग होता है, ठीक है, वो उसके एकदम सिमिलर दिखता है दूसरे विंग जैसा, एकदम कोई भी अंतर नहीं है दोनों विंग्स के अंदर। इधर भी अगर डॉट है तो इधर भी डॉट है, इसका अगर डिजाइन टेढ़ा है तो यहाँ पे भी विंग का डिजाइन टेढ़ा है। तो ये जो कार्बन कॉपी होती है इसी को वर्ड symmetry बोलते हैं। तो आप ऐसे कुछ फिगर्स देखते हैं, ऐसे कुछ स्कल्पचर्स देखते हैं, ऐसे कुछ मॉन्यूमेंट्स देखते हैं, ऐसी कुछ चीजें देखते हैं जहां पे आपको एक पार्ट एकदम सिमिलर दिखता है दूसरे पार्ट जैसा, ठीक है। तो when we see certain figures with evenly balanced proportion, evenly balanced proportion, इस वर्ड का मतलब ये है कि एक पार्ट में बनने वाली चीजें जब एकदम सेम दूसरी साइड पे दिखे, उनके बीच का जो डिफरेंस है, डिस्टेंस है, वो भी सिमिलर हो, तो इस तरह के वर्ड के लिए हम वर्ड यहाँ पे इवनली बैलेंस्ड प्रोपोर्शन का यूज कर रहे हैं, ठीक है। We say they are symmetrical. हम इसी केस में कहते हैं कि ये जो दो फोटोज हैं, ये जो दो कॉपीज हैं, ये जो दो पार्ट हैं, ये एक दूसरे के एकदम सिमिल, सिमिल, symmetrical हैं, ठीक है। तो दे आर symmetrical. वर्ड बहुत अच्छे से समझना, सेम symmetrical में एक वर्ड छुपा हुआ है, सेम, सिमिलर, कार्बन कॉपी, ठीक है, क्लियर है। तो कमेंट बॉक्स में बताइए यहाँ पे मेरा ये छोटा सा वर्ड जो मैंने आपको समझाया, वर्ड symmetry, आपको समझ आया, ठीक है। तो मुझे जल्दी से येस और नो कमेंट बॉक्स में जवाब देना चालू करो। आ जाओ, ताजमहल के बाद आप यहाँ पर एक मेरे सामने फोटो और देख रहे हैं। जो लोग साउथ से हैं, तमिलनाडु अगर कभी गए हैं, या अगर आप नॉर्थ साइड या वेस्ट साइड इस साइड के हैं, आप लोग साउथ एक बार जरूर विजिट करिए। और साउथ के अंदर आप तमिलनाडु जुड़ जाइए, और तमिलनाडु में आप यहाँ पे तिरुवनंतमलाई जो जगह है यहाँ पे जरूर विजिट करिए दूर से। या इसके अगर आप फोटोज अभी गूगल सर्च भी करेंगे तो आपको एक ये जो फोटो देखने को मिलेगी, आपको यहाँ पे एक चीज नोटिस करने को मिलेगी कि ये जो पार्ट है, ये जो पार्ट है, एक चीज का भी अंतर दूसरे साइड पे आपको समझ नहीं आएगा। ऐसा लगेगा कि किसी ने आधा पार्ट पूरा बनाया, अगेन इस चीज को इधर फोल्ड करके दोबारा पेपर उठा लिया है, तो इधर की जो कॉपी है वो इधर एकदम सिमिलर बन गई। तो ये जो जगह है तिरुवनमलाई, ठीक है, तमिलनाडु का एक बहुत फेमस प्लेस, ठीक है। यहाँ पे ये जो गेट है ये देखने में, मतलब दूर से जब हम आप खड़े होके यहाँ पे देखेंगे तो आप देखेंगे एक पार्ट जो है वो एकदम सिमिलर दूसरे पार्ट जैसा है, छोटा सा भी अंतर आपको देखने को नहीं मिलता। यही हमारी हिस्ट्री की एक बहुत अच्छी खासियत है कि हमारे जो पूर्वज थे, हमारे जो पहले हमारे जो बड़े थे, उन लोगों ने जब इन मॉन्यूमेंट्स को बनाया था तो उन्होंने सोचो उनकी मैथ्स की नॉलेज हमसे कितनी बड़ी थी और कितनी अच्छी थी। उन्होंने सिमिलर चीज़ें बनाई थी, एक जैसी कॉपी दूसरे साइड पे भी बनाई थी। तो ये चीज़ हमें नोन होनी चाहिए, ठीक है, हमें भी पता होनी चाहिए, हमारे आगे आने वाले जनरेशन्स को भी ये चीज़ पता होनी चाहिए कि किस प्यारी तरह की मैथ्स की नॉलेज हमारे पूर्वजों को थी जिन्होंने इस चीज़ को डिज़ाइन किया, ठीक है।
तो symmetry is a quite common term used in day to day life. When we see certain figures with evenly balanced proportion, we say they are symmetrical. Clear? अब architectural marvel are beautiful because of their symmetry, ये मैंने प्रिंसिपल लिख दिया। आप किसी भी मॉन्यूमेंट में अगर आप विजिट करें तो आपने यहाँ पे दो मॉन्यूमेंट्स देखे, एक तो आपने ताजमहल देखा और तमिलनाडु का ये प्लेस देखा जिसका नाम है थिरुवंदमलई, ठीक है। तो यहाँ पर आपको मैंने विजिट कराया अभी, तो अगर आपने कहीं पे विजिट किया है, कोई ऐसे मॉन्यूमेंट में विजिट किया है जहां पे आपको इस तरह के symmetry देखने को मिली है, तो प्लीज मुझे उस चीज को शेयर जरूर करिए, ठीक है। शेयर करिए मतलब कमेंट बॉक्स में अभी उस जगह का नाम बताइए, कहाँ पर वो जगह है, मैं इस चीज़ को जानना चाह रहा हूँ आप लोगों से। और भी लोग जो इस Video को देख रहे हो कमेंट बॉक्स में जो विजिट करें और बाकी लोगों द्वारा दिए हुए नामों को एक बार आप अपने दिमाग में लेकर आए, उस चीज़ को आप गूगल सर्च जरूर करिए और वहाँ की जो ब्यूटीनेस है, मैं ऐसा कहूँगा वहाँ पर जो एक ब्यूटीफुल नेचर है, उस चीज़ का आप लोग भी घर बैठे देखें या उन जगहों पर जो विजिट करें। चलिए, तो इस तरीके से हमने एक छोटा सा इंट्रोडक्शन लिया वर्ड symmetry का। अब हम आ जाते हैं थोड़ा सा आगे, इस चैप्टर के डेप्थ में चलते हैं कि हमें क्या पढ़ना है, ठीक है। तो हमें क्या पढ़ना है, हम वहां पे आ जाते हैं। तो fold a picture in half such that the left and the right half match exactly, then the picture is said to have. और इसकी इसी चीज को हम कहते हैं line symmetry. अब वर्ड हमें line symmetry, वर्ड जो है line symmetry, ये नोन होना चाहिए, क्योंकि हमारे जो सवाल आएंगे वो आएंगे इसी वर्ड पे बेस्ड। वो हमें कुछ फिगर्स दे देंगे और वो हमसे कहेंगे कि इनकी line of symmetry, ठीक है, इनकी लाइन symmetry फाइंड करिए। तो हमें Maths के अंदर ये समझना ज़रूरी है कि एक पिक्चर को देखने के बाद, ठीक है, उसका एक पार्ट एकदम सिमिलर दूसरे पार्ट जैसा दिख रहा है और यहाँ पे line of symmetry कहाँ बन रही है। अब ज़रूरी नहीं कि line of symmetry हमेशा वर्टिकल होती है, यहाँ पे आपको वही चीज़ें देखने को मिलेंगी। line of symmetry टेढ़ी भी हो सकती है, वर्टिकल भी हो सकती है, हॉरिजॉन्टल भी हो सकती है, ठीक है। बस आपको ध्यान ये रखना है कि एक पार्ट दूसरे पार्ट जैसा एकदम सिमिलर होना चाहिए, तभी हम कहेंगे कि यहाँ पे लाइन symmetry बन रही है। क्लियर है? सेकंड Video को, सेकंड Video जहां पे मैंने थ्योरी दी है उसको भी देखना मत भूलिएगा, क्योंकि इसी को डेप्थ में मैंने वहां पे बहुत अच्छे से समझाया है। अभी मैं सिर्फ एक छोटा सा इंट्रोडक्शन दे रहा हूं वर्ड line symmetry से रिलेटेड। आपने कभी अपने घर में रखा हुआ मटका देखा होगा, जब आप मटका देखेंगे तो आप देखेंगे मटके का ये जो पार्ट है, ये जो पार्ट है ये एकदम सिमिलर है मटके के दूसरे पार्ट जैसा।
क्लियर है? तो ये चीज अगर आप नोटिस करें तो आप अपने घर में भी ऐसे कई फिगर्स देख सकते हैं जहां पे एक पार्ट दूसरे पार्ट जैसा सिमिलर होता है और वहां पे आप line of symmetry को बनाने की कोशिश करिए। अभी आप जहां पे बैठे हुए हैं, मेरी वीडियो को वॉच कर रहे हैं, यहां पे भी आप आसपास अपनी मुंडी घुमा के देखिए और मुझे कमेंट बॉक्स में बताइए कि आपके आसपास आपको कहां पे symmetrical फिगर्स नजर आ रहे हैं, ऐसे फिगर जिनका एक पार्ट दूसरे पार्ट जैसा मैच होता है। अब यहाँ पे जवाब पेन मत देना प्लीज, ठीक है, क्योंकि पेन का एक पार्ट दूसरे पार्ट से मैच नहीं करता। यहाँ पे डॉटेड पॉइंट पार्ट होता है, यहाँ पे थोड़ा मोटा हेल्दी पार्ट होता है। तो प्लीज जवाब पेन मत दीजिएगा। हाँ, आप पेंसिल एक बार दे सकते हैं अगर आपके पास ऐसी पेंसिल है जिसके दोनों एंड कटे हुए हैं, ठीक है, आप पेंसिल तब दे सकते हैं। लेकिन पेंसिल के भी अगर आप दो पार्ट देखें तो वो भी आइडेंटिकल नहीं है। लेकिन हाँ, पेंसिल को अगर वर्टिकली देखा जाए तो पेंसिल को जब आप वर्टिकली देखेंगे तो line of symmetry बनती हुई दिखेगी, पेन में भी दिखेगी। एक पार्ट एकदम symmetry दिखेगा दूसरे पार्ट जैसा, अगर हमें कहीं पे proper line of symmetry straight line दिख जाए, ठीक है। तो यहाँ पे एक छोटा सा आपके घर के किचन में अगर मैं चलूं तो यहाँ पे मैं एग्जाम्पल ले रहा हूँ पॉट का, जग का, ठीक है, ग्लास का, ठीक है। अगर आप लोग अपने बैग्स पे स्माइलीज लगाना पसंद करते हैं, मुझे वो भी कमेंट बॉक्स में बताइए कितने लोगों को स्माइली लगाना पसंद है। स्माइलीज आपने देखी होंगी, छोटी छोटी येलो कलर की स्माइलीज मार्केट में आती है, पाँच रुपये दस रुपये का पीस, ठीक है। और कई आप जैसे स्टूडेंट्स इतने प्यारे प्यारे जो सिक्स क्लास में है, सेवन्थ क्लास में है, फिफ्थ क्लास में है, ये लोग अपने बैग के यहाँ पे बैच पे स्माइलीज लगा के घूमते हैं। कभी स्माइली को बहुत ध्यान से देखना। आप जब स्माइली को देखेंगे तो स्माइली में आप देखेंगे एक पार्ट एकदम सिमिलर दिखता है दूसरे पार्ट जैसा। इस स्माइली की जो लिप्स का एक पार्ट है ये इसके दूसरे लिप्स जैसा एकदम सिमिलर दिखेगा। इसकी आईज एक पार्ट में एकदम सिमिलर है दूसरे पार्ट में, और इसका जो डिस्टेंस है इन दोनों का वो भी एकदम बराबर दिखेगा। अगर मैं एक line of symmetry बनाऊं उससे जो दूरी मुझे मिलेगी, ठीक है। तो आप यहाँ पे अपने बैग में लगी हुई स्माइली देख सकते हैं, आप अपने किचन में पॉट देख सकते हैं, आप अपने गार्डन में बटरफ्लाई देख सकते हैं। बटरफ्लाई मतलब तितली, येलो कलर की तितली, ब्लैक कलर की तितली, कई जगहों पे आपको ये तितलियां देखने को मिलती हैं। और तितलियों के जब आप विंग्स वॉच करेंगे तो इनका जो एक पार्ट है विंग का, ये एकदम सिमिलर है दूसरे पार्ट जैसा। आप देखिए यही सेम डिजाइन दूसरे साइड पे दिखेगा, इसके अंदर बनने वाला भी जो डिजाइन है वो एकदम सिमिलर दिखेगा अंदर बनने वाले डिजाइन से। तो ये इतनी प्यारी हमारे नेचर में मिलने वाला एक ऐसा symmetry है जो हम अपने आसपास उड़ती हुई घूमते हुए देखते हैं, ठीक है। तो बटरफ्लाई एक बहुत प्यारा एग्जाम्पल मैंने दिया। तो दो मॉन्यूमेंट्स मैंने आपको दिखाए, आपके आसपास नेचर में मिलने वाला, आपके किचन में मिलने वाला, आपके बैग पे लगने वाला स्माइली का एग्जाम्पल मैंने लिया। और आप लोगों से उम्मीद करता हूं कि आप लोग मुझे भी कमेंट बॉक्स में यहाँ पे बहुत सारे नाम लिख के देने वाले हैं, तो प्लीज़ जल्दी से मुझे कमेंट बॉक्स में वो सारी सिमेट्रीज बताइए जो आपके आसपास अवेलेबल है।
क्लियर है? तो यहाँ पे पहली लाइन वही थी कि एक फोटो को जब मैं पेपर लूंगा, उसमें कोई चीज डिजाइन करूंगा और उसको फोल्ड कर दूंगा दूसरे साइड पे, और अगर इस साइड पे बनने वाला फिगर, बात को समझना, मान लो मैं ये रेक्टेंगल ले रहा हूं, इस रेक्टेंगल का अगर मैं बीच में से टुकड़ा कर दूं और इस पार्ट को अगर इधर फोल्ड करूं, तो ये जो इधर का पार्ट है ये एकदम मैच करेगा दूसरे साइड पे, ये दूसरा साइड है। तो जब एक पार्ट दूसरे पार्ट पे प्रॉपर तरीके से उसके ऊपर सेट हो जाए, एक एक टुकड़ा, एक एक कोना, एक एक डिजाइन जब दूसरे साइड पे मैच करे, इसी चीज को हम कहते हैं, इस लाइन को हम कहते हैं line of symmetry. ठीक है, अब ये जो ही नहीं है, line of symmetry वर्टिकल ही होती है। ये line of symmetry देखिए तिरछी भी हो सकती है। बटरफ्लाई में देखिए, बटरफ्लाई में मैंने यही line of symmetry टेढ़ी बनाई है। ठीक है, आप इस रेक्टेंगल में भी अगर ध्यान से देखें तो line of symmetry में हॉरिजॉन्टल भी ले सकता हूं। तो ये है line of symmetry. Line of symmetry जरूरी नहीं है वर्टिकल होगी, ये डायगोनल हो सकती है, ये कहीं ना कहीं तिरछी हो सकती है, स्लैंटेड हो सकती है, हॉरिजॉन्टल भी हो सकती है। क्लियर है? इसको अपनी कॉपी में नोट कर लीजिए। The two half are mirror images. अब ये वर्ड है मिरर इमेजेस, जिसको मैंने हाईलाइट किया हुआ है। मिरर, मिरर मतलब कांच। जब आप ग्लास के सामने खड़े होते हैं, ठीक है, तो आप देखेंगे कि उस ग्लास में बनने वाली इमेज, मतलब आपकी खुद की जो इमेज है वो एकदम आइडेंटिकल है। आपका राइट, उसका मतलब आपका जो हैंड है एकदम उसमें भी हैंड होगा, वहां पे भी नोज मिलेगी इमेज में, आपकी भी नोज है। तो इस तरीके से मिरर में बनने वाली जो इमेज है, जिस भी चीज को, जिस भी ऑब्जेक्ट को मैं मिरर में देखूंगा तो सिमिलर जो इमेज मिलती है, इसी को मैं कहूंगा मिरर इमेज। वर्ड समझ आ रहा है? तो यहां पर भी the two halves are mirror images of each other, एकदम सिमिलर एक दूसरे से दिखते हैं। और जो वो बीच का गैप है, ठीक है, मिरर और इंसान के बीच का जो डिस्टेंस है, जो गैप है, जो लाइन है, वर्टिकल लाइन, उसी लाइन को हम line of symmetry कहते हैं। If we place a mirror on the fold, then the image of one side of the picture will fall exactly on the other side of the picture. ठीक है, तो यहाँ पे आप एक छोटा सा प्रैक्टिस कर सकते हैं कि आप ऐसे खड़े हो जाएं, ठीक है, और यहाँ पे एक मिरर रखें, बीच में रखें, एकदम अपने नोज की सीध में रखें, ठीक है। अब इस मिरर में मान लीजिए ये रिफ्लेक्शन वाला पार्ट है, ठीक है, तो ये मिरर हो गया मेरे एकदम सामने। अब मेरा ये जो पार्ट है, ठीक है, मेरा जो लेफ्ट हैंड साइड है, ये लेफ्ट साइड मिरर के अंदर एकदम सेम इमेज बनाता हुआ दिखेगा। इसी को हम कहते हैं मिरर इमेज। तो मैं क्या बोलना चाह रहा हूं कि मान लीजिए एक इंसान है, इंसान के सामने अगर आप कोई मिरर खड़ा कर दें तो इस मिरर में बनने वाली इमेज ही मिरर इमेज कहलाती है। ठीक है, ये मैंने मिरर बनाया और इसी मिरर को ये जो बीच में लाइन बनती है हम line of symmetry कहते हैं। तो द टू हाफ, इस चीज को नोट कर लेना, The two half are mirror images of each other. If we place a mirror on the fold, then the image of one side of the picture will fall exactly on the other side of the picture. Clear है? The fold which is the mirror line is a line of symmetry or an axis of symmetry for the picture. अभी आपको यहाँ पे दो वर्ड सीखने को मिल रहे हैं क्योंकि सवाल यहीं पे बनेगा। वो आपसे कहेंगे व्हाट, तीन सवाल देखने को मिलेंगे, या तो वो देखो तीनों सिमिलर क्वेश्चन है, है ना, लेकिन वैरायटी अलग अलग है, मतलब वो शब्द अलग अलग दे देंगे। या तो वो बोल देंगे find line of symmetry, find mirror line, ठीक है, एक वर्ड है मिरर लाइन, तो वो बोल देंगे फाइंड, आपको एक फिगर बना के दे देंगे, कहेंगे मिरर लाइन बताइए यहाँ पर कहाँ है, ठीक है। या वो तीसरा क्वेश्चन आपको दे सकते हो, थर्ड क्वेश्चन में दे सकते हैं अ line of symmetry, या वो बोल सकते हैं सॉरी एक्सिस ऑफ symmetry, ठीक है। तो या तो वो line of symmetry पूछ सकते हैं, या वो मिरर लाइन पूछ सकते हैं, या वो एक्सिस ऑफ symmetry पूछ सकते हैं। कोई भी फिगर देके अगर इन तीनों में से कुछ पूछ लिया तो आपको कुल मिला के एक ही जवाब देना है, आपको line of symmetry बतानी है। आपको ऐसा देखना है कि अगर पेपर को फोल्ड किया जाए तो वो जो फोल्डेड वाली लाइन है जहां से आपने फोल्ड किया पेपर को, ठीक है, तो कोई पेपर मैंने लिया, मैंने वो पेपर लेके अगर उसको बीच में से फोल्ड कर दिया तो आप देखेंगे बीच में एक क्रीज बन जाती है। वो जो क्रीज बनी है पेपर खोलने के बाद, वो जो क्रीज हमें दिख रही है, उसी क्रीज को, उसी लाइन को हम line of symmetry कहेंगे। क्लियर है ये चीज? तो यहाँ पे आपको axis of symmetry, line of symmetry बहुत अच्छे से नोन होनी चाहिए, क्योंकि दो से तीन मार्क्स का सवाल यहाँ पे फ्रेम होता है, ठीक है। Name the dotted line in the figure. अब ये जो फिगर बनाई है इसमें इनका नाम बताइए। तो ये जो है, ये जो डॉटेड लाइन है, इसी को हम एक्सिस ऑफ symmetry बोलेंगे। ये वर्टिकल एक्सिस ऑफ symmetry है, ये ये मैं बोलूंगा डायगोनल है, ठीक है। और यहाँ पे अगर इस तरीके से कुछ बनता, अगर बनता, लेकिन अभी नहीं बन पा रहा, आप देखेंगे आईज और नीचे माउथ है, तो हॉरिजॉन्टल line of symmetry यहाँ नहीं मिल रही है, यहाँ पे वर्टिकल line of symmetry मिल रही है, ठीक है। तो vertical line of symmetry, horizontal line of symmetry, ये दो नाम याद कर लो। हो सकता है वो फिगर बना के दे और आपसे फिगर में कहें कि इसकी, इसकी डिजाइन करिए, इसकी आप horizontal line of symmetry design करिए या vertical line of symmetry design करिए। तो इस तरह का सवाल बहुत ज़्यादा आपको देखने को मिलते हैं, ठीक है। तो यहीं पे एक्सरसाइज 13.1 में हम इन्हीं तरह के सवालों को देखने वाले हैं। बोर्ड कर लेते हैं क्लियर, थोड़ा सा और आगे चलते हैं, ठीक है। अब यहाँ पे आप देखेंगे एक छोटी सी एक्टिविटी आपकी एनसीईआरटी बुक में दी है। एनसीईआरटी बुक जब आप ओपन करते हैं तो आपका जो सेकंड पेज है इस चैप्टर का, उसमें आपको एक एक्टिविटी करने को बोला है, आपको एक प्रैक्टिकल नॉलेज घर के अंदर टेबल पे बैठे लेने के लिए बोला है। अगर आप कहीं विजिट नहीं कर सकते तो आप घर में ही चीज़ों को देखो, एक छोटी सी एक्टिविटी अगर आप करोगे तो आप वहां से line of symmetry समझ सकते हो। आपको करना क्या है, आपको इंक का ड्रॉप लेना है, ठीक है। तो आपके पास ड्रॉपर होगा, आप फाउंटेन पेन पक्का यूज करते होंगे, किसी तरह की इंक आपके पास अवेलेबल होगी। आप जब उस इंक को लेके एक पेपर पे ड्रॉप करेंगे, ठीक है, या एक ड्रॉप कर दीजिए, तीन चार ड्रॉप कर दीजिए, ठीक है, और एकदम से आप पेपर को लीजिए, एक पार्ट पे पेपर पे ड्रॉप करिए और पेपर का दूसरा पार्ट आप फोल्ड कर दीजिए उसके ऊपर, और जैसे ही आप उठाएंगे तो आपको कुछ एक डिजाइन बनता हुआ नजर आएगा, ठीक है। इसी को इन्होंने यहाँ पे बोला है making symmetric figure ink blot devil. Ink blot devil का मतलब ये है कि ब्लॉट वर्ड मतलब कैसे भी तो आप वहां पे ड्रॉप कर दीजिए, ब्लॉट बना दीजिए, कोई भी डिजाइन कर दीजिए। आपके घर में अगर स्टैंप लगाने वाला इंक पैड है, आप इंक पैड से थंब का प्रिंट लीजिए, इंप्रेशन, और यहाँ पे प्रिंट करिए दो तीन जगह। आप देखेंगे कि एकदम एक फिगर दूसरे फिगर जैसा बनता हुआ दिखेगा। तो डेविल मतलब बेसिकली यहाँ पे इस तरह के फिगर्स को बोला है जहाँ पे मैं कैसे भी तो इंक फेंक देता हूँ, ठीक है, और पेपर के ऊपर इंक फेंकने के बाद कई लोग यहाँ से ड्राइंग बनाते हैं। तो आपने इंक वाली बनने वाली ड्राइंग्स देखी होंगी, वो इंक को कैसे भी तो छटक देते हैं और पेपर को फोल्ड करके जब ओपन करते हैं तो बहुत प्यारा डिजाइन बनता हुआ सामने दिखता है। इसी को इन्होंने बोला है इंक ब्लॉट डेविल, ठीक है। तो यहाँ पे इसी एक्टिविटी को इन्होंने करने को बोला है। आप एक पीस ऑफ पेपर लीजिए, उसको फोल्ड करिए दो हाफ में, ठीक है। Spill a few drops of ink on one half side, now press the half together. ये कह रहा है उस पेपर को, एक पेपर आप लीजिए, उस पेपर में आप पहले ही फोल्ड लगा दीजिए, तो कोई भी सिंगल फोल्ड कर लीजिए, चाहे वर्टिकल फोल्ड कर लीजिए, चाहे डायगोनल फोल्ड कर लीजिए, चाहे हॉरिजॉन्टल फोल्ड कर लीजिए, किसी एक पार्ट पे आप इंक को स्प्लिट कर दीजिए। आप छटक के फेंकिए, आप ड्रॉपर से ड्रॉप करिए, जैसे भी आपको करना है आप स्प्लिट करिए, और फिर फटाक से आप दूसरे पार्ट को उसके ऊपर फोल्ड करके ओपन कर दीजिए। तो आप देखेंगे कि एक साइड पे बनने वाला डिजाइन दूसरे साइड पे भी वैसा ही सेम डिजाइन बना रहा होगा। क्लियर है ये बात? तो यही इन्होंने करने को बोला है। Is the resulting figure symmetric? क्या वो बनने वाला फिगर आपको सिमेट्रिक दिख रहा है? यस या नो करके मुझे कमेंट बॉक्स में जो बताइए। इफ यस, अगर हाँ, तो where is the line of symmetry? आप बताइए line of symmetry कहां पर है? तो फिगर में आप line of symmetry बना के देखिए, ठीक है। If there any other line along which it can be folded to produce two identical parts, क्या आप और भी कोई फोल्ड ऐसा कर सकते हैं जहां पे एक पार्ट दूसरे पार्ट जैसा सिमिलर दिखे? तो अगर हाँ, तो वो भी आपको करके देखना है। चलिए इस एक्टिविटी को क्यों ना हम करके देखें यहाँ पर। तो मैं तो सिर्फ एक छोटा सा एजम्पशन करते हुए आपको यहाँ पर समझाता हूँ, ठीक है, ये क्या करने को बोल रहा है। एक छोटी सी एक्टिविटी मैं करता हूँ, फिर उसके बाद हम आगे बात करेंगे। चलिए देखिएगा क्या करते हैं यहाँ पे। अपन पेपर ले लेते हैं, तो यहाँ पे हमने ये पेपर ले लिया, एक डिज़ाइन बना लेते हैं। ये हमने डिज़ाइन बना दिया पेपर लेके, मतलब आप ऐसे एज्यूम करिए मैंने एक पेपर लिया है अभी, ठीक है। अभी मैं क्या कर रहा हूँ कि मैं रेड इंक ले लेता हूँ। ये देखिए मैंने रेड इंक ले ली, ठीक है। अब मैं इसके एक पार्ट में पेपर को फोल्ड कर देता हूँ। पहले तो हम पेपर को फोल्ड भी कर लेते हैं। तो मान लीजिए मैं इस पेपर को वर्टिकल फोल्ड ले रहा हूँ, ठीक है। ये पार्ट मैंने इधर फोल्ड किया, दोबारा ओपन कर दिया, मुझे क्रीज बनती हुई नजर आई है। अभी मैं क्या कर रहा हूँ, मैं एक रेड इंक ले रहा हूँ, मैंने रेड इंक ली, ठीक है, और मैं यहाँ पे स्प्लिट कर रहा हूँ। मान लीजिए मैंने इस पेन को झटका तो यहाँ पे कुछ इस तरीके के निशान आ गए, ठीक है। अब जब इस पेपर को मैं इधर फोल्ड करूंगा और फिर से ओपन करूंगा तो आप एक डिजाइन, एक पैटर्न बनता हुआ देखेंगे। देखिए ये वाली जो लाइन है ये इधर आपको इधर ऐसे तिरछी दिखेगी, ये जो लाइन है ये इधर आपको ऐसी दिखेगी, ये जो इधर ऊपर गई है ये लाइन ऐसी कुछ दिखेगी, फिर यहाँ पे ये जो ऐसी लाइनें बनी हैं आपको ये ऊपर ऐसी वर्टिकल बनती हुई नजर आएंगी। तो एक पार्ट एकदम दूसरे पार्ट जैसा सिमिलर दिखेगा। अब ये बोल रहा है पहले सवाल में क्या is the resulting figure symmetric, तो मैं कह रहा हूं yes it is symmetric. If yes where is the line of symmetry, तो ये रही वर्टिकल line of symmetry. मैं यहाँ पे लिख दूंगा वर्टिकल line of symmetry बन रही है यहाँ पर, ठीक है। तो वर्टिकली line of symmetry बनती हुई मुझे नजर आ रही है। Is there any other line, क्या ऐसी और कोई लाइन हो सकती है कि जिसको मैं पेपर फोल्ड करूं और वापस ओपन करूं तो ऊपर बनने वाला फिगर एकदम नीचे जैसा सिमिलर दिखे? तो इस डिजाइन में तो ऐसा नहीं है, ठीक है, यहां पे नो है, लेकिन मैक्सिमम टाइम ऐसा यस निकलता है, ठीक है। तो कई जगह पे डिजाइन ऐसे भी बनेंगे जहां पे हम कहेंगे यस, इसमें ऑल lines of symmetry बन रही हैं, ठीक है। अगर हम इसको डायगोनली काट दें तो इधर वाला ड्राइंग एकदम इस साइड में भी बनता है, अभी नहीं बन रहा, वैसे बनता है, ठीक है। तो line of symmetry आपको ढूंढनी आनी चाहिए। क्वेश्चंस को वॉच करना ना भूलिएगा। क्वेश्चंस मैंने एक्सरसाइज 13.1 के कराए हैं, जहां पे मैंने line of symmetry के 6 क्वेश्चन जो आपके इस एक्सरसाइज में दिए हैं 13.1 में, वो 6 के 6 क्वेश्चन का सॉल्यूशन आपको सॉल्व करके दिया है, ठीक है। तो उस वीडियो को पूरा वॉच करिए। यहाँ पे line of symmetry एक छोटा सा इंट्रोडक्शन मैंने दिया और मुझे लगता है मैंने बहुत अच्छे से मैंने आपको ये चीज़ समझाई है। मुझे आप कमेंट बॉक्स में जो बताइएगा कि आपको चीज़ें कैसी लगी, समझ आई या कोई इशू है, ठीक है। तो चलिए, ये वीडियोस कैसे आप देख सकते हैं प्रॉपर तरीके से अरेंज मैनर में, कोई भी इशू आपको ना आए, घर बैठे बैठे 100% फ्री एजुकेशन कैसे ले सकते हैं, तो आपको आना है गूगल राजा के पास, मतलब सर्च बार पे आना है, वहां पे टाइप करना है magnet brains. Simple magnet brains type करते ही ये इंटरफेस ओपन होगा। तो magnet brains डॉट कॉम ये हमारी वेबसाइट का नाम है। आप जैसे ही इस इंटरफेस पे आएंगे तो यहाँ पे एक्सप्लोर टॉप कोर्सेज हेड आपको दिखेगा। इसके नीचे class 6 आपको यहाँ नजर आएगी।
आप हैं अभी class 6 में, क्लिक करिए क्लास 6, तो आपके सामने वो सारे टीचर्स जो क्लास 6 के सब्जेक्ट्स पढ़ा रहे हैं वो सब आपके सामने, चाहे वो साइंस का सब्जेक्ट हो, चाहे वो सोशल स्टडीज़ का सब्जेक्ट हो, चाहे वो हिंदी हो, चाहे वो कंप्यूटर्स हो, मैथ्स हो, साइंस हो, इंग्लिश, सारे सब्जेक्ट आपको यहाँ पे सारी टीचर्स मिल जाएंगी। आपको जो सा सब्जेक्ट पढ़ना है, जिन टीचर द्वारा पढ़ना है, उन टीचर की वीडियोस पे आके आप वॉच नाउ क्लिक करिए। जैसे ही आप वॉच नाउ क्लिक करते हैं, जैसे आप यहाँ पे देखेंगे कि मेरी फोटो के नीचे जस्ट आपको अगर मुझसे पढ़ना है तो यहाँ पे आप वॉच नाउ क्लिक करिए। वॉच नाउ क्लिक करते ही उन टीचर द्वारा पढ़ाए हुए सारे टॉपिक्स प्रॉपर अरेंज मैनर में, एक एक टॉपिक वाइज, कैसे जैसे आपको पहला चैप्टर पढ़ना है, पहला चैप्टर है नोइंग अवर नंबर्स, तो यहाँ पे प्रॉपर तरीके से पार्ट्स आपको मिल जाएंगे थ्योरी रिलेटेड। फिर उसके बाद आपको एनसीईआरटी की एग्जाम्पलर्स मिल जाएंगे, एनसीईआरटी की एक्सरसाइजेस मिलेंगी, उसके बाद आपको एनसीईआरटी की एग्जाम्पलर सॉल्व मिलेगी, उसके बाद आपको मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस भी मिलेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे आपके पास कंप्लीट पैकेज, वो भी सब 100% फ्री एजुकेशन के साथ, ठीक है। तो इस तरीके से वीडियो रन होना स्टार्ट हो जाती है और आप घर बैठे तैयारी कर सकते हैं। किसी को किसी तरह की फीस पे करने की जरूरत नहीं है, कोई सब्सक्रिप्शन फीस हमें नहीं देना किसी को, क्लियर है। यहाँ पे सिर्फ आपको एक छोटा सा काम करना है, तो आप मेरे लिए वो छोटा सा काम करना ना भूलें। अभी चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिए, ठीक है, सो दैट आप लोग अपडेटेड रहें। जो भी मार्केट में न्यूज़ आती है, कोई भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम आ रहा है, उसके बारे में आपको हम लोग पहले बता देते हैं। तो वो चीज़ें आप तक इन्फॉर्मेशन पहुंचने के लिए आपको चैनल को सब्सक्राइब करना ज़रूरी है, ठीक है। तो बेल आइकन दबाना ना भूलिए, कोई फीस पे नहीं करनी है, सिर्फ बेल आइकन दबाना है। इसी के साथ में वीडियो को अभी लाइक जरूर दे दीजिए, क्योंकि आपके लाइक से टीचर होते हैं मोटिवेट। और इसी के साथ में एक आखिरी काम, और वो है आपका शेयरिंग करना। तो शेयरिंग करनी है हमें, हमें ये लिंक उन सब दोस्तों तक पहुंचानी है जो घर बैठ के तैयारी करना चाह रहे हैं। क्लियर है? चलिए मिलते हैं इसकी एक्सरसाइज 13.1 में। तब तक के लिए अपना ध्यान रखिए। Bye and take care.